मेरठ डॉक्टर राजकुमार ने दूसरे चरण की तैयारियां और पिछले चरण की प्रगति की समीक्षा के बारे में मीडिया को जानकारी दी। वहीं संघन मिशन इंद्रधनुष मिशन अभियान के लक्ष्य टीकाकरण से छूटे हुए बच्चों को और गर्भवती महिलाओं को टीकाकरण करना है। पहले चरण में जिले में अभियान के दौरान एक लाख छप्पन हजार छह सौ तीस बच्चे और पैंतीस हजार सात सौ पैंतालीस गर्भवती महिलाओं का टीकाकरण हुआ और इनमें से पंद्रह हजार आठ सौ पचपन बच्चों को पहली बार टीका लगाया गया।
आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, इसके हमारा पर्पस था मिशन इंद्रधनुष जो हमारा पार्ट टू शुरू होने जा रहा है दो दिसंबर से, उसके लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई है। ये हमारा अभियान दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च चार महीने चलेगा और इसका उद्देश्य हमारा ये है कि हमारा टीकाकरण का जो लेवल है वो समाज में नब्बे परसेंट से ऊपर हो जाए, जिससे कि एक इम्यूनिटी हर्ड एक उसमें बन जाए, इम्यूनिटी का लेवल बन जाए बच्चों में, जिससे कि बीमारियां जो टीकाकरण से बचाई जा सकती हैं वो पैदा ना हो। इसमें हम जितने भी छूटे हुए हमारे बच्चे हैं टीकाकरण से या जितने हमारे और नए बच्चे पैदा होंगे वो सभी को इसमें शामिल किया जाएगा। इन दिनों के अलावा जो रूटीन इम्यूनाइजेशन हमारा बुधवार शनिवार होगा वो जो का तो चलता रहेगा। तो आप सभी से मेरी एक गुजारिश है कि अपने बच्चों को टीकाकरण सत्र पर लाएं और सभी बच्चों को अपना टीका लगवाएं, जिससे कि वो इन बीमारियों से बचे रहें। Thank you. प्रधानमंत्री मातृत्व वंदना योजना का एक पखवाड़ा भी दो तारीख से आठ तारीख तक चलाया जाना है। इसमें तीन किस्तों में तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये लाभार्थी को दिए जाते हैं। पहला बच्चा जिनका पैदा होता है ये उनको मिलता है। पहला पहली किस्त उनके गर्भवती माता खाते में स्वतः ही अपने आप आ जाती है, उसमें कोई चेक का डिस्ट्रीब्यूशन या उसकी आवश्यकता नहीं होती है, उनको करना होता है और आशा के थ्रू इसका फॉर्म भरा जाएगा। अभियान में भी अधिक से अधिक जो भी।